बिद्नहर का श्री गडेशा, श्री गडेशा, श्री गडेशा मुझे उप्टन समान किसी लेप की आवेश शकता है जिससे जगहन और मनु जब उसे मेरी देह पर मले तो वो उप्टन उनके स्पर्श को मेरी त्वचा तक पहुँचने से रोग दे नारियल के बिख्च पर चरना हमारा काम नहीं है भईया जगन चलिए लौट चलते हैं, कह देंगी कि हमें नारियल नहीं मिला और वैसे भी, मा अपना विशैला तेल तैयार कर चकी होंगी नहीं ब्राता, वो कोई साधारन बालक नहीं है, बहुत चतुर है यदि हम खाली हाथ लोटे, तो उसे हम पर संध्य हो सकता है कहीं ऐसा नहीं, जो प्रभू धून रहे हैं वो उन्हें ना मिले, और वो तो नहीं दुश्ट लोट आए यह देखो, कहा था ना, मिल गया नारियल यहां तो मुझी कहीं उपदन दिखाई नहीं दे रहा, तो फिर उपदन कहां से लाओं पुत्र विनायर, तुम्हारी माता अधिती की ममता और तुम्हारी मात्र भत्ती देखकर मैं अत्यंस प्रभावत हूँ कहो पुत्र, कह तुम्हारी क्या साहता कर सकती हूँ माता, मुझे एक महत्वपूर्ण कार्य के लिए कुछ उप्तन की आवेश्यक्ता है मुझे उप्तन देने की कृपा कीजिए भस पुत्र, इतनी सी बाद, आप भी देती हूँ माता, इतनी ममता से आपने मुझे पुत्र बुलाया इतने स्नेह से मुझे उप्तन दिया मैं वचन देता हूँ माता मैं भी आपके पुत्र धर्म निभाऊंगा द्वापर युग में मैं आपके उप्तन से आपका पुत्र बन कराऊंगा मेरे उस रूप में मुझे गणेश के नाम से जाना जाएगा और माता अदिती के समान आपके भी ममता का सुख प्राप्त करूँगा और माता आपको भी उस अपार ममता के अनुभव का आनन्द मिलेगा ना हाँ पुत्र वचन दिया है तो अवश्य उसे निभाना भी तुम्हारी ये मा तुम्हारी प्रतीक्षा करेगी अब जाओ पुत्र जाकर अपना करता वव्य निभाओ और अपने कार्य में सफलता प्राप्त कर शीखर मेरे पुत्र बनकर मेरे पास लोटो पुत्र अर्थात मुझे तब भी ग्याद था कि आगे चलकर मैं माता पार्वती का पुत्र बनकर अवतार लोगा अब दूसरा वचन जो मैंने विनायक की रूप में माता अधिती को दिया था कि मैं एक बार उनसे मिलने अवर्षिय आऊंगा परन्तु उससे पहले आपको विनायक की कथा संपन करनी होगी प्रभु अवर्षिय मुशक जी प्रभू आप जो ढून रहे थे मिला आपको निल गया नारियल अतिती को निराश करना हमारे सुभाव में नहीं है हाँ, कठी नवश्य था परन्तु हम आपके लिए नारियल ले आए और वैसे भी, अतिती तो हमारे लिए भगवान के समान है तेल की कटोरी खाली और मा भी दिखाई नहीं दे रही है हमारी मा कहा है मैं ठका हुआ धाना, तो आपकी माता की इच्छा हुई मेरे शीष की मालिश कर दे, फिर मुझे ये तेल समर्पित कर वो चली गई अजबुद, प्रगु ने सत्य भी नहीं कहा, और इन दोनों को ज्यात भी नहीं होने दिया, क्योंकि मा कहा गई मा कदाचित समझ गई होगी, इस पर तेल का प्रभाव नहीं पड़ा तो मा चली गई इसलिए जो भी करना है, हमें ही करना है क्या हुआ, आप दोनों क्या खुशुर्पुशुर कर रहे हैं? विचार कर रहे थी कि आपकी सिर्की मालिश तो कर दी होगी, लाइए हम आपके पैर की मालिश कर देते हैं हाँ, हाँ, अवश्य, मैं भी तैयार हूँ और राजन भी, किन्तु तेल की कटोरी में तो कुछ भी नहीं है, फिर आप कैसे मालिश करेंगे? वैसे माता ने मुझे ये उप्टन दिया है, इससे मालिश कर दीजिए आपने तैयारी करने के बाद ही आसे गई हैं और वैसे भी, उप्टन होया तेल, हमें क्या करना है? हमें तो बस इसे इस पर्ष करना है और इसकी शक्ती सोखनी है हाँ, हाँ, क्यों नहीं? हम आपकी उप्टन से ही मालिश कर देंगे हाँ, और फिर आप कुछ नान भी करवा देंगे हाँ, अब आपके पैरों की ठकान मिटाने की बारी है, आईए ये क्या कर रहें आप? इन्हें अपना स्पर्ष क्यों करने दे रहे हैं? कर आवा कि आङ, फिर फीर आख करेंरे बश्पर्टन outset कर रहे है, अब कले हिसरी माला भी कर देख कर दे अब इनुराव' इस और आजए जिदेने श्रूंसान सिंदेन लयग्यार की असे कम्यूंस कर देख सताव होतुआ है यह हो क्या रहा है हमारा स्पर्स होने पर भी इस पर कोई प्रभाव नहीं हो रहा है यह तो जज का तसी है रुप क्यों गए आपने तो कहा था अतीफी का सतकार करते हैं सारी धकान मिटा देंगे तो कीजिए न ऐसी मालिश कीजिए कि आनन दा जाए जी अवश अवश ब्राता मनू और उप्टन लेके पूरे बल से इनकी मालिश कीजिए अब समझा ये है विनायक की युक्ति उप्टन की एक परत रहेगी तो ये दोनों कुछ भी कर लें प्रभू की तवचा तक नहीं पहुँच सकेंगे हाँ हाँ अच्छे से मालिश कीजी इसके बाद मेरी भी तो सेवा करनी है आप लोगों को सेवा तो कर चुके अब मेवा मिलने का समय है किन्तु कुछ हो क्यों नहीं रहा है और आप वहाँ थोड़ा बाई और सकती से कीजीए मालिश धीले हाथ से नहीं ओहो अब आपको भी बताना पड़ेगा क्या सकती से कीजीए न थकान मिटाने वाली मालिश कीजीए दिखाने वाली नहीं आहा अब आनन्द आया क्या हुआ मेरी शक्ती प्राप्त करने के स्थान पर आप दोनों अपनी ही शक्ती खो रहे हैं इसमें चकेत होने की क्या बात है यही योजना थी ना आप दोनों की इसको ग्याद था और था थी हमारे साथ क्रिड़ा कर रहा था और हमसे अपनी मालिश करवाय जा रहा था ए बालक हमारी माता कहा है तूने उनके साथ क्या किया मैंने कुछ नहीं किया हाँ पर मैंने उन्हें सत्य का आभास अवश्य कराया और जिसे अपने पाप कर्मों का आभास हो जाता है और जो शर्नागत हो जाता है वो शमा का अधिकारी हो जाता है मैं धुम्राक्ष पुत्र जगन हूँ इतनी सरल्ता से हार सुईकार नहीं करूँगा और मेरा तो सभावी है मैं पराजित होता नहीं करता हूँ और भूल मत करो अपनी भूलो को सुधार लो अपने एहंकार अपने मैं पर नियंत्रन करो मैं भूलता नहीं हूँ भूला देता हूँ और मैं तो बड़े से बड़े यद्धा को अपने सामने टिकने नहीं देता इसी नारियल से आघात करेंगे आघात करेंगे प्रभू हमें ख्षमा कीजिए, हमें अपनी शरर में लिये लिःजी प्रभू आप असाधारन है, अध्भुट है, मुझे विश्वास है, आप दिव्य शक्ति हैं इसी लिए महरशी कश्व ने आपको मेरे साथ बेजाए मैंने तो पहले ही कहा था राजन मुझ पर विश्वास रखिए अब मैं आप पर कभी विश्वास नहीं खोंगा ये मेरा वचन है आपसे विश्वास केवल शब्दों से नहीं अपने प्रभू के प्रती सची निष्ठा और भक्ती से व्यक्त होता है और जिन्हें अपने भगवान पर अटूट विश्वास होता है उन्हें सदा मुक्ती मिलती है किन्तु प्रभू ये दोनों तो महा दोश्ट और महा पापी थे फिर आपने इने मुक्ति क्यों दी? क्योंकि इन्होंने भी एक बड़ा कार्य किया बड़ा कार्य? किसी भी कारण से की हो किन्तु इन्होंने मेरी सेवा तो की न? और फिर मेरे चर्णों पर नारियल भी चड़ाया कदाचेत आपको नारियल चड़ाने का महत्व नहीं ग्याद, मैं बताता हूँ व्यक्ती का मैं यानि उसका एहंकार नारियल का बाहरी कठोर भाग है और यही उसकी पहचान बन जाती है नारियल के भीतर का जल उसकी कामनाओं और वासनाओं का प्रतीक है और जिसका प्रतीक नारियल का कोमल उजवल गूदा है वो मनुष्य का सबसे पवित्र भाग, स्वयम परमात्माद्वारा रचित होता है एवं उसकी अंतर का गूर भाग, उसकी आत्मा और परमात्मा का एकाकार स्वरूब है इसलिए नारियल चड़ाने का अर्थ है और जब स्वयम का समर्पन हो जाए, फिर जो शेश बचता है, वो प्रभू का प्रसाध ही तो होता है जिसको संपूर्ण मानव जाती के साथ बाटा जाता है बताइए काशी नरेश, क्या समझे आप? यही की जो अपने एहंकार को तोड़कर अपनी वासनाओं से मुक्त हो जाता है वो प्रभू प्रसाध के समान पवित्र हो जाता है और प्रभू का प्रसाध तो संसार के भलाई के लिए होता है इसलिए उसको सबके साथ बाटना चाही उचित कहा आपने, किन्तु एक बात आप अभी भी भूल रहे हैं जीवन की छोटी-छोटी उपलब्धिया, छोटे-छोटे सुख जीवन को पूर्णता प्रदान करते हैं उन्हें कभी अस्विकार नहीं करना चाहिए क्योंकि उन्हें अस्विकार किया, तो एक त्रिष्णा, एक भूख मन में बस जाती है और फिर उस भूख को मिटाने के लिए, उस महत्वकांशा को प्राप्त करने के लिए, हम बड़ी भूल कर बैठते हैं राजन, यदि आपने आरंभ में लड़ूओं के लिए मना नहीं किया होता, तो आपकी भूख नहीं बढ़ती और आप इन तीनों के जाल में ना उलचते उचित कहा प्रभू धीवी, आप मेरे लिए प्रतीक्षा पास हैनी होती जा रही आप अपनी मम्ता पर विश्वास रखें देवी पार्वती, गणिश आज आएगा, शीक्र आएगा वो मुझे अपनी मम्ता पर तनिक भिया विश्वास नहीं है देवी, कि तु ये एक ऐसी भावना है जिसे समहालना भी कटिन है और समझना भी कटिन है इसे केवल एक पुत्र की माँ ही समझ सकती है कदाचित आप इसे नहीं समझ सकेंगी देवी लक्ष्म कदाचित आप उचीत कह रही है देवी, परन्तु अभी तो आपको स्वयम को समझाना होगा थोड़ी सी प्रतिक्षा करनी होगी आपको क्योंकि अभी तो गनेश अपने पूर्व अवतार को लेकर अपनी सभी जिक्यासाइश शान्त कर रहा होगा धूमराक्ष और ज्रिम्भा की पराजय से तिल मिलाए हुए नरान तक और देवान तक अब इससे भी बड़ा विग्नुत्पन करने जा रहे थे पास! कोई युक्ति नहीं चलेगी स्वैम जाओंगा मैं! रात आश्री युक्ति और शक्ति में तो ये पून पारंगत है किन्तू क्या ये जलका सामना कर सकेगा इसकी परिक्षा भी बाकी है और यदि हम दोनों में से किसी को जाना ही होगा तो पहले मैं जाओंगा तो ले लो उसकी परिक्षा ये भी करके देख लो क्यों तो कौन करेगा उसके साथ ये चले? गंदर और कूपक बहुत प्यास लग रही है जल कहीं दिखाई नहीं दे रहा प्यास लगी है तो भटक क्यों रहे है? वहां देखिए कुवा है किसी भी जलाशे से अधिक स्वच और मेठा है इस कुवे का जल आओ चलो जल पिलो और अपनी प्यास बुजालो चलो और स्वाद ही नहीं उसका दिश्य भी बहुत अद्भूत है कुवे में जाग कर देखोगे तो दिल आनन्दित हो उठेगा अच्छा? क्या वास्तों में इतना अधूत है इसका जल? विश्वास नहीं होता तो स्वेम जाग कर देख लो वा कंदर वा आनन्द आ गया था कंदर चल करना तो कोई तुमसे और खूपक से सीखे परणाम प्रभू प्रभू आप यहां क्यों आए यदि हमारे लिए कोई कार्य था तो हमें गुला लेते कार्य है कंदर एक अतियंत महत्वकून कार्य है जो तुम दोनों को शीघ्र करना है बस आप आदेश दीजे प्रभू प्रभू धूपका ताफ थकान को बढ़ा रहा है चलना भी बहुत कठिन हो रहा है प्रभू संभली है राजन अब तो विश्राम के बाहत ही चला जाएगा प्रभू उसे प्यास भी लगी है थोड़ा थोड़ा जल चाहिए विनायक यहां तो दूर दूर तक जल का कोई चिन भी नहीं राजन थोड़ा प्रयास कीजिए आगे चलिए कदाचित मार्ग में कहीं जल मिल जाए अच्छा प्रभू चलिए क्या हुआ पुत्र इतने व्याकुल क्यों हो क्या चाहिए तुम्हें प्रणाम रिशिवर प्रणाम रिशिवर जल थोड़ा जल चाहिए हाँ लीजिए न ओ मुझे तो ध्यान ही ने रहा मेरा कमंडल तो खाली हो चुका है इसका तो जल मैं ही पी गया किन्तू चिन्तितना हो ये राजन निकट में ही जल का कूप है जिस पर स्वयम देवताओं की कृपा है जिसमें सदा ही जल रहता है उसके दिव्य जल की चमत तो बहुत ही आनंद दायक है जैसे प्रभू का आशिरवाद हो उसके जल के पान से तुम पुन्य के भागी बनोगे पुर्त्र ये रिशी स्कूप की कुछ अधिकी प्रशंसा कर रहे है उचित है रिशीवर इतना अध्भूत कूप है मैं मना कैसे कर सकता हूँ चलिए मुझे उसकी निकट ले चलिए नहीं राजन पिताश्री ने मुझे आपकी सहायता के लिए भेजा है तो आपके लिए जल लाने का कर्तव ये भी मेरा है उचित हाँ राजन आप ठके हैं मैं इस बालक को कूप दिखा देता हूँ चलो बालक ऐसा क्यों लग रहा है मैंने इन रिशी को पहले भी कभी देखा है ऐसा अध्पुत जल है इस कोप का जैसे इसमें जल नहीं अमरित हो कौन है ये रिशी मैं कंदर हूँ त्रिलोक अधीपती देवान तक और नरांदक का दूथ हूँ तुम्हें उनकी अधिनता स्विकार करनी होगी ये तो वो दूश्ट असुल है प्रभो सावधाल हो जाईए प्रभो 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 ! प्रण्वद veteran कोप नहीं, आसुरी छलता ये, किल तो आस्चर ये, प्रभू, आपकी दृष्टी में भी नहीं आया, आप भी इसमें उलज गई? क्या हुआ काशी नरेश, तुमारा रक्षक तो स्वयम अपनी रक्षा की गुहा लगा रहा है, दोष्ट असुर, ये कैसा पाप के तुने, पाप क्या पुन्ने क्या, सब हारो जीत पर निर्भर करता है काशी नरेश, और यहाँ हमारी जीत हुई है, और तुम उस बालक को अब कभी नहीं देख सकोगे, मैं रिशी कशिप को क्या उत्तर दूँगा, उनके पुत्र को कैसे संक्रिट में डाल दिये मैं लिकुत्तर, क्यों व्यर्थ में चिन्ता करते हो राजन, तुम्हें इसकी आवशक्ता नहीं पड़ेगी, और कि तुम्हारी भी मिर्थ्यू का समय आ गया है, अजम्भित क्यों होते हो, भला दिवानतक और नरांतक की अधीनता छोड़ कर, कोई बालक की शरण लेता है क्या, तुम्हारी मुर्ख्ता का परिणाम यही हो ना था, अब भुकतो, वीर योधा परिणाम की चंदा नहीं करते, जोध करते हैं, आओ, जोध करो मेरे साथ, एक और मुर्ख्ता कर रहे हो राजन, चलो, अब तुम्हारी दोनों मुर्ख्ता का दंड अश्य मिलेगा, कर दिए! कर दो! एाँ! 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 राजन अब आउसर नहीं दूँगा तुम्हें मुझ पर दया करने वाला जीवित नहीं रहता राजन तुम न रुक कर अपनी खड़क से मेरा अंत नहीं किया ये तुम्हारी भूल है अधर्म से पाई विजे भी पराजय के समान होती है कंदर लेकिन तुम क्या समझोगे मैंने तुम्हे इसले छोड़ा क्योंकि तुम निशस्त थे बस अब तुम्हारा अंत करूँगा विजे ही योदा का धर्म है राजन इसका उदहारण अब मैं दूँगा तुम्हारे निशस्त रहोने पर भी रुगने की मौर्खता नहीं करूँगा विश्वास है तो आस ही आस है और मैं कहता हूँ विश्वास है तो संकट में भी समाधान है मुझ पर विश्वास रख ले किये बिनाराख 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 मुझ पर विश्वास कि झाल तेप uniform कि को कि पाल तूग जाल कि प्रुद कि गजाओसर आपता है कि झाल कि इंस याउ समक मोर तुपक थरिवा से मद्मीजा तूफ दुपक कि पलग उक झाल कि झाल अजाय फसंब ख오 विश्वास की पत्वार से जीवन की नईया बड़े बड़े भवर से निकल आती है राजन बस आपको मुझे पर विश्वास रखना है मेरे परमित्र का वत करगे तुमने बहुत बड़ी भूल कर दी है बालक इसका भयंकर दंड दूँगा तुम्हें जैविनायक है जैविनायक है जैविनायक है जैविनायक देवा जैविनायक देवा जैविनायक है जैविनायक देवा तुम बिनायक जी को परणाम कर रहे हो कंदर तो क्या तुमने पराजय इस्विकार कर ली ना प्रणाम ना पराजे कुछ नहीं था वो जो मैंने देखा वो सत्य नहीं प्रम्म था वो तुम्हारी माया थी वो तुम्हारी माया से तो मुद्परविजे नहीं प्राप्ट कर सकते निशस्त्र योधा पर वार करने वाले पराक्रमी नहीं भीरू होते हैं और ये तो धर्म के विरुद्ध भी है इसलिए उठो असुर अपना अस्त्र उठाओ जो आउसर का लाग नहीं उठाते वो योधा नहीं मुर्ख हो रहे हैं बालक तुम भी वही मुर्खता कर रहे हो जो काशी नरेश्न की थी आउसर मिलने पर मेरा वत ना करने की मुर्खता यही तुम्हारी इच्छा है तो मैं उसे अवश्य पूर्ण करूंगा थाओ पज़िकुत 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 भीप्रबा मन में अविश्वास आते ही आपका चमतकार फिर से विश्वास जगा देता है आपकी चतुराई आपकी शक्ती दोनों के आगे में नत्मस्तक हूं प्रभू किन्तु प्रभू एक बात समझ में नहीं आई आपने इन दुष्टों को मुक्ति क्यों दी जाने या अंजाने में की गई सेवा का फल तो इन्ह मिलना ही था जहां एक और कूपक ने धूप के प्रकोप से मुझे बचाया विश्राम करने का स्थान दिया वहीं दूसरी और कंदर ने अपने अस्त्र को मेरे चर्णों में रख कर मुझे प्रणाम किया इसलिए दोनों को मुक्ति मिली आपकी लीला आपका चमतकार इश्वर के समान है ये महिश्शी पुत्र विनायक आपके भीतर इश्वरिय गुन है चमतकार विश्वास का आधार नहीं होता राजन क्योंकि कोई मायावी भी चमतकार दिखा कर लुभा सकता है विश्वास सच्चा कभी हो सकता है जब वो श्रद्धा और भक्ती पर आधारिद हो मैं समझ गया प्रभू समझना और मानना दो सर्वथा भिन बाते होती हैं किन्तु मुझे विश्वास है जो बात आपने अभी समझी है शीग्र आप उसे मानने भी लगेंगे ये आप क्या कह रहे हैं प्रभूत? ये मैं नहीं समझ सका उचित समय आने पर आप सब समझ जाएंगे किन्तु हे काशी नरेश ये समय है काशी की पावन भूमी की और प्रस्थान करने का हाँ प्रभू उचित कह रहे हैं इससे पहले नरांतक और दिवान तक हमें रोखने के लिए किसी और को भेजें हमें काशी की सीमा में प्रवेश कर जाना चाहिए काशी तो हमारे सामने है जिस प्रकार बिना इश्वर के भक्ती नहीं की जा सकती उसी प्रकार बिना भक्त की भक्ती के भी कोई इश्वर नहीं हो सकता भक्त के मन की भक्ती ही इश्वर की शक्ती होती है भक्त का अटूट विश्वास ही उसे इश्वर बनाता है अपनी भूलों को स्वीकार कर उन्हें सुधारने से समस्त पापों का शय होता है और मोक्ष प्राप्ती का मार्ग प्रशस्त होता है झाला प्राप्ती का मार्ग प्राप्ती का शय होता है